जय हिंद बच्चों, आज हम application of derivative class twelfth का थर्ड पार्ट स्टडी करेंगे। देखिए बच्चों, अभी हमने इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फ़ंक्शन के बारे में पढ़ा, उसमें भी स्ट्रिक्टली और इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फ़ंक्शन पढ़े हमने। अब हम बात करेंगे मैक्सिमा और मिनिमा की। तो आप देखिए, ये जो ग्राफ आपको दिख रहा है, इस ग्राफ में हमारे पास ये जो मैक्सिमम हाइट हमें जिस पॉइंट पर मिल रही है वो आपका मैक्सिमा कहलाता है ग्राफ में, और जहाँ हमें मिनिमम हाइट मिल रही है वो आपका मिनिमम या मिनिमा कहलाता है, निम्निष्ठ मान कहलाता है। अब हम जो आगे जो देखेंगे इसमें हम उच्चिष्ट और निम्निष्ठ मानों की गणना करेंगे और ग्राफ में हम टर्निंग पॉइंट, टर्निंग पॉइंट क्या होता है, जैसे आप मान लीजिए आप किसी हिली रोड पर जो है मूव कर रहे हैं, तो आप देखिए किस तरह से इसमें दिखाया भी जा रहा है किस तरह से जब ये गाड़ी टर्न होती है तो वो एक टर्निंग पॉइंट आता है। तो देखिए उस टर्निंग पॉइंट से हमारा मूवमेंट जो है या तो हम अपवर्ड डायरेक्शन में जाते हैं या डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाते हैं। तो ये टर्निंग पॉइंट्स जो हैं ये आपको निकालना पड़ते हैं इसमें। तो अगर हम इसमें मैथ्स में बात करें तो मैक्सिमा मिनिमा में भी आप इसी तरह से टर्निंग पॉइंट्स निकालते हैं। ये देखिए ग्राफ्स के थ्रू आपको बताया जा रहा है। इसमें भी हमारे पास दो हैं, एक तो लोकल मैक्सिमा मिनिमा यानी स्थानीय उच्चिष्ट और निम्निष्ठ मान, और एक होता है आपका निरपेक्ष उच्चिष्ट निम्निष्ठ मान जिसको हम एब्सोल्यूट मैक्सिमा और मिनिमा वैल्यू कहते हैं। इनमें क्या डिफरेंस है? इनमें डिफरेंस ये है कि देखिए आप ये जो ग्राफ बना है इसमें दो नंबर्स हमारे पास ज़्यादा हैं, है ना। जैसे मान लीजिए ये दिया हमारे पास C one, C two, C three, है ना, तीन नंबर्स दिए हैं। ये आपका मैक्सिमम हाइट है सी वन और सी टू, यानी आसपास के नंबर्स जो हैं आपके उससे बड़ा, ठीक है। उसमें कौन सा नंबर बड़ा है या किसकी नंबर की हाइट जो है वो ज़्यादा है, वो मैक्सिमम नंबर या मैक्सिमा देगा आपको। और दो आसपास के नंबर्स में किस नंबर की जो हाइट है वो लोएस्ट है या सबसे कम है, वो आपका मिनिमा निकल के आता है। तो आप देखिए ये हमारे पास लोकल मैक्सिमा और मिनिमा जो है वो आपका आसपास वाले पॉइंट से इस तरह से ग्राफ्स के थ्रू निकालते हैं हम। और जो एब्सोल्यूट या निरपेक्ष मैक्सिमा मिनिमा होता है वो आपका, देखिए आप ये ग्राफ में इतने सारे पॉइंट्स हमारे पास दिए हैं, इसमें तो हमारे पास कई सारे मैक्सिमम और मिनिमम पॉइंट्स हमें मिल रहे हैं। तो इनमें सबसे ज़्यादा हाइटेड या सबसे ज़्यादा जो मैक्सिमम जिसकी वैल्यू है, मैक्सिमम हाइट है, वो आपका मैक्सिमा होगा, तो वो एब्सोल्यूट मैक्सिमा कहलाएगा। और सबसे कम जिसकी लेंथ है वो आपका मिनिमा कहलाता है। तो ये एब्सोल्यूट और लोकल मैक्सिमा मिनिमा जो है ये आपको समझ में आ गया है। इसके बाद आप देखिए कुछ फंक्शंस ऐसे होते हैं जिसमें हमें जो उच्चिष्ट और निम्निष्ठ मान निकालना है, ये आपका डेरिवेटिव के थ्रू हम निकालते हैं। डेरिवेटिव के थ्रू कैसे निकालेंगे कि कोई भी फंक्शन अगर कंटिन्यूअस है या डिफरेंशिएबल है, मतलब सतत और अवकलनीय है, तो वहाँ मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू जो है वो अकर करती हैं यदि उनका डेरिवेटिव जो है वो ज़ीरो हो, मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू होंगी यदि इसका डेरिवेटिव ज़ीरो हो। लेकिन हर बार हम ये नहीं कह सकते कि फंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल होगा तो ही आपका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू जो है वो मिलेंगी हमें। कई बार फंक्शन अगर नॉन डिफरेंशिएबल है तो भी आपको इसका जो मैक्सिमम मिनिमम वैल्यूज़ हैं वो मिलती हैं। जैसे आप ये देखिए मॉड्यूलस फंक्शन का ग्राफ हमारे पास है, ये नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शन है, ये अवकलनीय नहीं होता, लेकिन यहाँ हमें देखिए मिनिमम पॉइंट तो मिल रहा है, क्योंकि देखिए आप ये जो एक शार्प एज बन रही है यहाँ पे, ये जो पॉइंट है ये इसके अगर हम थोड़ा पीछे जाते हैं तो हमको एक पॉइंट मिलता है, अगर थोड़ा आगे जाते हैं तो भी हमें एक पॉइंट मिल रहा है। तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में ये हमारे पास एक मिनिमम पॉइंट मिल रहा है, जिसके लिए जो एफ डैश एक्स है वो ज़ीरो होगा। इसका मतलब कि क्रिटिकल पॉइंट्स या मैक्सिमम मिनिमा तो आपका दोनों कंडीशंस में ही आ सकता है। तो देखिए बच्चों, ये हमारे पास ये हाईएस्ट पॉइंट जो ग्राफ में है वो एब्सोल्यूट मैक्सिमा शो करता है और जो लोएस्ट पॉइंट है जो ग्राफ में ये मिनिमा आपको शो करता है। तो मैक्सिमा और मिनिमम की कंडीशन हमारे पास ये है कि सबसे पहले आप फंक्शन का डेरिवेटिव निकालते हैं। इसमें फर्स्ट डेरिवेटिव सेकंड डेरिवेटिव दोनों से हम कर सकते हैं। चेक जो हम करते हैं वो फर्स्ट डेरिवेटिव से भी कर सकते हैं। अगर पॉजिटिव नंबर आता है तो आपके पास में जो फंक्शन है वो मिनिमा होगा। यहाँ जस्ट अपोजिट है, इंक्रीजिंग में और डिक्रीजिंग में हमने पढ़ा था कि यदि f dash x greater than zero आता है तो हमारे पास इंक्रीजिंग होता था, लेकिन यहाँ अपोजिट होता है। यदि एफ डैश एक्स आपका ग्रेटर देन ज़ीरो है यानी पॉजिटिव है तो आपको मिनिमा मिलेगा, और यदि एफ डैश एक्स आपका निगेटिव है लेस देन ज़ीरो तो आपको मैक्सिमा मिलता है। और फिर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज़ निकालने के लिए हम एक्स की वैल्यू निकालते हैं, जिसके लिए हमें एफ डैश एक्स को ज़ीरो के इक्वल रखना पड़ता है, और फिर हम उसको एक्स की वैल्यू निकाल के फंक्शन में पुट करके मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज़ निकालते हैं। ये अब हम क्वेश्चंस के थ्रू यहाँ पे सीखेंगे। तो देखिए बच्चों, अब हम मैक्सिमा और मिनिमा का जो कॉन्सेप्ट अभी हमने सीखा उस पर बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसमें आप देखिए अंतराल हमें दिया हुआ है क्लोज्ड इंटरवल ज़ीरो थ्री पर three x to the power four minus eight x cube plus twelve x square minus four x plus twenty five, इसके उच्चतम और निम्नतम मान हमें ज्ञात करने हैं। तो देखिए आप कैसे करेंगे इसको। सबसे पहले दिया है f x equals to three x to the power four, ये देखिए ये हमें फंक्शन दिया हुआ है। अब मैक्सिमम मिनिमा के लिए भी हमने अभी सीखा, उसमें भी हमें वही पहले सबसे पहले आप डेरिवेटिव निकालिए, फिर आप सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट भी लगा सकते हैं, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट भी लगा सकते हैं। इसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसका डेरिवेटिव निकालेंगे। कितना आएगा देखिए, twelve x to the power three minus ये इसका हमने डेरिवेटिव निकाल लिया है। अब हम यहाँ से इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे क्योंकि हमको अगर निम्नतम और उच्चतम मान निकालना है तो हमें x की वैल्यू यहाँ पे निकालनी पड़ेगी, क्रिटिकल पॉइंट हमको चाहिए। तो देखिए आप कैसे करेंगे इसको, यहाँ से आप ट्वेल्व को कॉमन निकालिए तो आ जाएगा x cube minus two x square plus two x, ये आ जाएगा आपका यहाँ पे माइनस फोर। अब हम यहाँ पे इनके फैक्टर्स बनाएंगे तो देखते हैं फैक्टर कितने बनते हैं इसके। देखिए हमारे पास ये दो फैक्टर्स आ गए हैं, एक्स स्क्वायर प्लस टू और एक्स माइनस टू, ये हमारे पास एफ डैश एक्स की वैल्यू आ गई है। अब हम देखेंगे यहाँ पे एफ डैश एक्स को हम रखेंगे ज़ीरो, माना एफ डैश एक्स जो है वो ज़ीरो के इक्वल रखेंगे, जिससे हमारे पास एक्स जो क्रांतिक बिंदु है वो निकल आए। तो आप देखिए हमारे पास क्या आएगा यहाँ पे, एक तो आ जाएगा x square plus two zero, दूसरा आपके पास आ जाएगा x minus two equal to zero, मतलब एक्स स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से तो हमारे पास आ, इसकी रियल रूट्स हमारे पास नहीं निकलेंगे। ये देखिए माइनस टू आ रहा है और यहाँ x की वैल्यू आ रही है टू, तो सिर्फ x इक्वल्स टू टू जो है ये ही हम एज अ टर्निंग पॉइंट या क्रिटिकल पॉइंट जो है हम इसको कंसिडर करेंगे। यहाँ इसको हम नहीं करेंगे क्योंकि ये रियल रूट्स इसके नहीं आ रहे हैं। तो x इक्वल्स टू टू जो है वो आपका क्रांतिक बिंदु हो जाएगा। तो देखिए क्रांतिक बिंदु हमने यहाँ x इक्वल्स टू टू ले लिया है। अब देखिए आप जो अंतराल हमें दिया है ज़ीरो थ्री, इसका मतलब ये जो पॉइंट है टू, ये ऐसा आना चाहिए जो इसी अंतराल में हो। तो हमारे पास अब x की तीन वैल्यू हो गई। ये देखिए आप x की वैल्यू हो गई ज़ीरो, टू और थ्री, क्योंकि हमको अंतराल क्या दिया है, x जो है वो किस में आ रहा है, ज़ीरो और थ्री में। तो ये आपके पास में ज़ीरो और थ्री के साथ में हमारे पास x की अब तीन वैल्यू हो गई। अब ये जो क्रांतिक बिंदु आया है इसको हम इस फंक्शन में पुट करके और चेक करेंगे कि हमारे पास उच्चतम मान क्या होगा और निम्नतम मान क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले हम निकालेंगे एफ ज़ीरो। इसमें बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो x का मान है वो आप इस फलन में रखेंगे, डेरिवेटिव में नहीं रखेंगे। तो यहाँ फलन में रखते जाइए, ये हो जाएगा देखिए three zero minus eight into zero plus twelve into zero minus forty eight into zero plus twenty five. तो देखिए इसको जब आप निकालेंगे तो आपके पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव वैल्यू आ जाएगी। तो एफ ऑफ ज़ीरो का मान ट्वेंटी फाइव आ गया। इसी तरह से हम एफ ऑफ टू निकालेंगे। ये देखिए हमने x के प्लेस पर टू पुट कर दिया है। इसी के साथ हम यहाँ पे एफ ऑफ थ्री निकालेंगे।
ये देखिए, इसी तरह से हमने यहाँ पे थ्री रख दिया है। अब इसको आप कैलकुलेट कीजिए, कैलकुलेट करके इनकी वैल्यूज़ निकलेंगी, देखते हैं। तो ये देखिए एफ ऑफ टू की वैल्यू हमारे पास आ रही है माइनस थर्टी नाइन और एफ ऑफ थ्री की वैल्यू हमारे पास आ रही है यहाँ से सिक्सटीन। तो ये तीन वैल्यूज़ हमारे पास आ गई हैं। अब इसमें हमें ये देखना है कि निम्नतम मान कौन सा है। तो देखिए निम्नतम मान हमारे पास माइनस थर्टी नाइन दिख रहा है। तो देखिए x इक्वल्स टू टू पर निम्नतम मान माइनस थर्टी नाइन और देखिए x इक्वल्स टू ज़ीरो पर हमें मैक्सिमम वैल्यू ट्वेंटी फाइव मिल रही है, तो हम यहाँ लिख देंगे x इक्वल्स टू ज़ीरो पर उच्चतम मान ट्वेंटी फाइव होगा। ये देखिए,
अब हम इस पे बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो ये हमारा क्वेश्चन है, फलन sine x plus cos x का उच्चतम मान क्या है। मतलब ये जो फंक्शन हमें दिया है sine x plus cos x, इसका मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी ये हमें बताना है। तो देखते हैं इसके लिए, देखिए मैक्सिमम वैल्यू निकालना है तो हमें मैक्सिमम इसको प्रूफ नहीं करना है, हमें सिर्फ यहाँ पे इसका मैक्सिमम वैल्यू ही फाइंड करना है। तो आप देखिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं हम। देखिए सबसे पहले गिवन क्या है, हमें दिया है f x equals to sine x plus cos x, ये हमारा फंक्शन है जो दिया है। और उच्चतम मान निकालने के लिए सबसे पहला हमें क्या काम करना है कि इसमें हमें एफ डैश एक्स यानी हमें इसका फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड करना है। तो देखिए आप एफ डैश एक्स हम निकालेंगे तो साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स हो जाएगा और कॉस एक्स का होगा माइनस साइन एक्स, तो हमारे पास आ गया है f dash x is equals to cos x minus sine x. अब हमें इसका उच्चतम मान निकालना है, इसका मतलब हमें इसका क्रांतिक बिंदु यानी एक्स निकालना पड़ेगा। तो एक्स का मान निकालने के लिए हमें एफ डैश एक्स को जीरो के इक्वल रखना पड़ता है। तो देखिए आप जब हम एफ डैश एक्स को जीरो के इक्वल रखेंगे तो हमारे पास आएगा cos x minus sine x equals to zero. अब आप साइन एक्स को अगर उधर शिफ्ट करते हैं तो हमारे पास हो जाएगा cos x equals to sine x. अब आप देखिए इसको हम अगर अरेंज करें टर्म्स को तो हमारे पास आएगा sine x upon cos x equals to one. इसको हम ऐसा लिख सकते हैं क्योंकि अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो हम वापस अपनी प्रीवियस स्टेप पर ही पहुंच जाएंगे। तो देखिए आप sine x upon cos x जो है ये टेन एक्स बन जाएगा, tan x equals to one. और x की वैल्यू जब हम निकालेंगे तो हमें पता है कि वन जो है किसकी वैल्यू होती है, टेन पाई बाय फोर की। तो देखिए आप टेन एक्स इक्वल्स टू, जो वन है उसको हम टेन पाई बाय फोर अगर लिखते हैं तो x की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी
पाई बाय फोर या फाइव पाई बाय फोर, ऐसा इंटरवल इसका चलता रहेगा। तो हमारे पास जो x के क्रांतिक बिंदु हैं वो क्या हो जाएंगे, x equals to pi by four, five pi by four, ये इसके क्रांतिक बिंदु या जिसे हम कहते हैं कि क्रिटिकल पॉइंट्स, ये हमारे पास निकल आए हैं। अब आप देखिए हमें जो इसका उच्चतम मान निकालना है उसके लिए क्रांतिक बिंदुओं और अंतराल, अंतराल के जो एंड पॉइंट्स हैं या अंत्य बिंदु जिन्हें हम कहते हैं वो क्या हो जाएंगे, x equals to zero और x equals to two pi. तो इन पर हम फलन f के मान का परिकलन करेंगे या उसका मान निकालेंगे। तो आप देखिए सबसे पहले हमारे पास जो पॉइंट्स आएंगे वो हो जाएंगे x equals to zero, pi by four, five pi by four, ये इन वैल्यूज पर हम इनको चेक करेंगे। तो देखिए f ऑफ जीरो सबसे पहले रखेंगे हम, x equals to zero का मान रखेंगे तो हमारे पास आएगा f of zero equals to sine zero plus cos zero. अब साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है और कॉस जीरो की वैल्यू होगी आपकी वन। तो zero plus one is equals to हमारे पास कितना आ गया, वन आ गया। इसके बाद हम f of pi by four निकालेंगे, मतलब x की जगह जहाँ जहाँ फंक्शन में x equals to pi by four है वो हम यहाँ पे पुट करेंगे तो हमें मिल जाएगा sine pi by four plus cos pi by four equals to one upon root two plus one upon root two. इसको अगर हम सॉल्व करते हैं एलसीएम लेके तो हमारे पास आ जाएगा टू अपॉन रूट टू। और ये टू अपॉन रूट टू को जब हम रैशनलाइज करेंगे या इसका परिमेयकरण करते हैं तो हमें f of pi by four की वैल्यू मिल जाएगी रूट टू। इसी के साथ आप देखिए f of five pi by four, ये वैल्यू जब हम x की जगह रखेंगे तो भी हमें इसकी वैल्यूज कैसे मिल जाएंगी, minus one upon root two और minus one upon root two, जिसको सॉल्व करने पर हमें मिलेगा minus two upon root two. और जब हम इसे रैशनलाइज करेंगे तो f of pi by four की वैल्यू हमारे पास आएगी माइनस रूट टू। इसी के साथ जो हमारा लास्ट पॉइंट जो बचा है टू पाई, उसको पुट करेंगे x की जगह, तो आप देखिए f ऑफ टू पाई हमें मिल जाएगा sine two pi plus cos two pi equals to zero plus one. तो ये वैल्यूज रखने के बाद हमारे पास जो आंसर आया वो आ गया वन। तो अब हम देखेंगे कि फलन का उच्चतम मान क्या है। देखिए आप, हमारे पास f ऑफ जीरो वन है, f of pi by four हमारे पास रूट टू है और f of five pi by four जो है वो माइनस रूट टू है, f of two pi one है। तो इन सब में आपका जो सबसे बड़ा वैल्यू है दैट इज रूट टू, यानी x equals to pi by four पर फलन f का जो उच्चतम मान है वो रूट टू दिया है, मतलब रूट टू हमने निकाल लिया है। ये क्वेश्चन बच्चों कई बार इस तरह से भी आ जाता है कि फलन आपको जो दिया है sine x plus cos x, इसका उच्चतम मान आपको रूट टू सिद्ध करना रहता है। तो उस कंडीशन में भी आप इसको सॉल्व ऐसे ही करेंगे, वहां बस आप इसको सिद्ध करेंगे और यहाँ हमने इसको फाइंड किया है। तो इसी के साथ हमारे क्वेश्चन खत्म हो गया। देखिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें दिया है फलन y equals to x to the power four minus sixty two x square plus a x plus nine
x equals to one पर चरम मान रखता है, चरम मान मतलब मैक्सिमा या उच्चिष्ट मान रखता है, तब हमें ए का मान ज्ञात करना है। अब देखिए यहाँ हमने अभी डिफरेंट पैटर्न के क्वेश्चंस देखे हैं, इसमें आप मैक्सिमम मिनिमम हमने प्रूफ कर लिया, फिर उसके बाद मैक्सिमम वैल्यू भी निकालना सीख ली। अब यहाँ पे भी ये देखिए मैक्सिमम वैल्यू तो दी हुई है, मैक्सिमम वैल्यू कितने पे मिल रही है हमें, x equals to one point जो है उस पर हमें इस फलन की मैक्सिमम वैल्यू मिल रही है, तो हमें ए का मान निकालना है। मतलब अब हमें यहाँ पे मैक्सिमा की जो कंडीशन है वो यूज़ करना है और जो कांस्टेंट है, अननोन वेरिएबल है, उसकी हमें वैल्यू फाइंड करनी है। ये हो जाएगा दिया गया फलन y equals to x to the power four minus sixty two x square plus a x plus nine. तो इसको हम डेरिवेटिव निकालेंगे इसका सबसे पहले, ये हो जाएगा d y by d x equals to four x cube minus one twenty four x plus a. अब देखिए क्योंकि बिंदु x इक्वल्स टू वन पर फलन जो है वो मैक्सिमम वैल्यू रखता है, इसीलिए हम d y by d x x equals to one पर जीरो के इक्वल जो हमारी कंडीशन है वो रखेंगे। तो ये हमारे पास आ जाएगा फोर एक्स क्यूब, जो हमने डेरिवेटिव निकाला है ये ऊपर, इसको हम जीरो के इक्वल रख देंगे। ये हो जाएगा four x cube minus one twenty four x plus a equals to zero. अब क्योंकि ये maximum value x equals to one पर है तो एक्स की जगह हम वन पुट कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा आपके पास फोर इंटू वन का cube minus one twenty four into one plus a equals to zero. यहाँ से आप इसको इक्वेशन को सॉल्व करिए तो हमारे पास आ जाएगा four minus one twenty four plus a equal to zero, यानी ए का मान हमारे पास कितना आ गया वन ट्वेंटी। तो इस तरह से हमने ए की वैल्यू निकाल ली है, ए का मान उच्चिष्ट फलन की उच्चिष्ट मान निकालने की कंडीशन यूज करके।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, ऐसी दो घन संख्याएं, धन संख्याएं ज्ञात कीजिए x और y, जिसमें x plus y equals to sixty है और x y cube जो है वो उच्चतम हो। तो आप देखिए अब जो हमारे पास ये वर्ड प्रॉब्लम्स जैसे क्वेश्चंस हैं, इनको हम किस तरह से सॉल्व करेंगे। इसमें हमें ये दो नंबर्स निकालने हैं। यहाँ हमें मैक्सिमा प्रूफ नहीं करना है, यहाँ मैक्सिमम ऑलरेडी दिया हुआ है, हम मैक्सिमम होने की जो कंडीशन है वो यूज़ करेंगे। तो देखिए आप सबसे पहले माना दो धन संख्याएं यानी दो पॉजिटिव नंबर्स हमारे पास x और y इस प्रकार हैं कि x plus y equals to sixty. अब देखिए हमारे पास यहाँ पे हम वैल्यू निकाल लेते हैं y की, तो y की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी माइनस एक्स, ठीक है। अब एक्स वाई क्यूब जो है वो उच्चतम हमें दिया हुआ है, हम क्या करेंगे, दिया है एक्स वाई क्यूब।
अब देखिए यहाँ पे इसको हम कोई फंक्शन सपोज कर लेते हैं, मान लीजिए हमने p ले लिया, तो p इक्वल्स टू अगर एक्स वाई क्यूब है हमारे पास, तो इसमें हम ये y की वैल्यू रख सकते हैं, ये हो जाएगा x सिक्सटी माइनस एक्स का होल क्यूब। क्यों किया हमने ये ऐसा? क्योंकि इस p को अगर ये उच्चतम है तो हमें dp by D x निकालना पड़ेगा, तो dp by D x जो है वो हमारे पास कंप्लीट पूरा फंक्शन x में होना चाहिए, इसीलिए हमने यहाँ पे ये वैल्यू लिखी है। अब ये जो फंक्शन है इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो u डॉट वी वाला फॉर्मूला लगा देंगे। देखिए ये हो जाएगा d p upon d x equals to x as it is ही रहा आपका। इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो थ्री सिक्सटी माइनस एक्स का होल स्क्वायर और इसका माइनस वन भी आएगा, प्लस एक बार आपका सिक्सटी माइनस एक्स का whole cube as it is रहेगा और इस एक्स का डिफ्रेंसिएशन हमारे पास वन हो जाएगा। अब देखिए इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे तो हमको क्या मिलता है, तो देखिए बच्चों इसको सिंप्लीफाई करने पर हमें क्या मिलेगा, सिक्सटी माइनस एक्स का होल स्क्वायर और सिक्सटी माइनस फोर एक्स। तो ये हमारे पास आ गया है। इसको हम अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे, सेकंड डेरिवेटिव लगाएंगे तो d two p over d x square, इस पर जब हम लगाएंगे तो डायरेक्ट हम फिर यू डॉट वी वाला फॉर्मूला लगाएंगे, तो मैं यहाँ डायरेक्ट इसका अवकलन लिख देती हूँ। देखिए बच्चों जब हम इसको दोबारा अवकलन करेंगे इसका तो हमारे पास ये वैल्यू आएगी। दोबारा अवकलन आप यू डॉट वी वाला फॉर्मूला लगा के करेंगे तो ये देखिए हमारे पास वैल्यू आ गई। अब हमें x का मान चाहिए तो हमको क्या करना पड़ेगा, x के मान के लिए dp upon D x जो है इसको हम ज़ीरो के इक्वल रखेंगे, मतलब इस वैल्यू को आप ज़ीरो के इक्वल रखेंगे तो हमारे पास यहाँ से x का मान आएगा। तो देखिए बच्चों dp by D x को जब हम ज़ीरो रखेंगे तो जब हम इनको फैक्टर्स को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास x का एक मान 60 आएगा और x का एक मान हमारे पास 15 आएगा, 15 आएगा। अब हमारे पास x के दो मान आए हैं, हमें ये चेक करना पड़ेगा कि क्या दोनों ही बिंदु कार्तिक बिंदु होंगे, क्या इसके क्रांतिक बिंदु होंगे या नहीं। तो आप देखिए कि जो x की वैल्यू 60 आई है, ये 60 का मान हम समीकरण में रख के देखते हैं। तो देखिए बच्चों ये जो डेरिवेटिव है इसमें अगर मैं x का मान 60 रखती हूँ तो देखिए अब 60 माइनस सिक्सटी कितना हो रहा है, यहाँ ज़ीरो हो रहा है, मतलब ये कंप्लीट वैल्यू ही आपकी क्या हो रही है, ज़ीरो हो रही है। ठीक है, तो हमको यहाँ पे x इक्वल्स टू सिक्सटी जो है वो मान हम इसका कंसिडर नहीं कर सकते। हम क्या कंसिडर करेंगे, x इक्वल्स टू फिफ्टीन। तो हम यहाँ पे लिखेंगे x इक्वल्स टू फिफ्टीन क्रांतिक बिंदु होगा। क्यों? क्योंकि ये डेरिवेटिव ही यहाँ पे ज़ीरो हुआ जा रहा है इसका। ठीक है, जबकि हमको तो ये उच्चतम दिया है तो ये पॉजिटिव आना चाहिए था, ग्रेटर देन ज़ीरो आना चाहिए था। तो ये हम यहाँ पे 60 को कंसिडर ना करके हम x इक्वल्स टू फिफ्टीन जो है इसको कंसिडर करेंगे। अब हमको इस सवाल में निकालना क्या है, दो धन संख्याएं निकालनी है, मतलब x और y। तो देखिए x तो हमारे पास 15 आ गया है, अब हमें y निकालना है तो हम y के लिए ये जो हमारे पास मान था समीकरण जो था x plus y equals to sixty, इसमें हम x की वैल्यू फिफ्टीन रख देंगे। देखिए ये हो जाएगा fifteen plus y equals to sixty, तो ये हमें यहाँ पे y की वैल्यू मिल जाएगी फोर्टी फाइव। तो देखिए आप दो मान हमें मिल गए हैं, x की वैल्यू हमें फिफ्टीन मिल गई है और y की वैल्यू हमें फोर्टी फाइव मिल गई है। मतलब अभीष्ट धन धनात्मक संख्याएं या धन संख्याएं क्या होंगी, फिफ्टीन और फोर्टी फाइव होंगी। तो ये हमारा आंसर आ गया है। तो देखिए बच्चों, आज हम लोगों ने सीखा कि किस तरह से हम मैक्सिमा और मिनिमा जो फंक्शंस हैं वो हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे और मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज़ हम किस तरह से निकालते हैं।
और दो तीन पैटर्न के इसमें क्वेश्चन बनते हैं जो हम लोगों ने सीखे हैं। मैक्सिमा और मिनिमा आप कैसे प्रूफ करेंगे, यानी उच्चिष्ट और निम्निष्ट फलन कैसे प्रूफ करेंगे। दूसरा, अगर उच्चिष्ट और निम्निष्ट दिया है तो आप किसी अननोन वेरिएबल की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे उसकी कंडीशन को यूज़ करके।
और इसी के साथ अब आपके ये होमवर्क क्वेश्चंस हैं जिनको कि आप सॉल्व कीजिए। Thank you so much.